ये देखिए कितना बढ़िया लड्डू हुआ है बन के रेडी। ये हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक है। सर्दियों के दिनों में ये लड्डू बहुत ही हेल्दी होता है। शरीर में गर्माहट पैदा करता है। आप इस लड्डू को बनाइए, बच्चे बड़े सभी को खिलाइए। चलिए शुरू करते हैं बनाना। लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है। इसमें मैं वन टीस्पून घी ऐड कर रही हूँ पैन में। घी हमारा पिघल जाए। सर्दियों का समय है तो घी जम जाता है। कुछ ही सेकंड में घी पिघल गया है। अब इसमें मैं 50 ग्राम बादाम डाल दे रही हूँ और इसको अच्छी तरह से भून लेते हैं। बादाम को हमें मीडियम फ्लेम पर भूनना है तीन से चार मिनट तक। इस लड्डू को बनाने में कम समय लगता है और मेहनत भी कम लगती है, टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होता है। ये देखिए हमारी बादाम भुनकर रेडी है। अब इसको हम चलिए एक बाउल में निकाल लेते हैं। बादाम ठंडी होने के बाद में इसको मैं ग्राइंडर जार में डाल के पाउडर बना लेना है। ज़्यादा बारीक नहीं पाउडर बनाना है हमें, हल्का दरदरा रखना है। ये देखिए हल्का दरदरा पाउडर है। उसी पैन में जिसमें मैंने बादाम को रोस्ट किया था, बचे हुए घी में 100 ग्राम नारियल का बुरादा रोस्ट कर ले रही हूँ। ये फ्रेश नारियल का बुरादा है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। इसको हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा लाल हो जाए उतना ही हमें रोस्ट करना है। और हमारा नारियल का बुरादा रोस्ट हो गया है। अब इसको मैं एक प्लेट में निकाल के ग्राइंड कर लेती हूँ। नारियल के बुरादे को ग्राइंड करने के बाद में मैंने यहाँ पर पैन ले लिया है, सेम पैन, और उसमें मैंने वन टीस्पून घी ऐड किया है। इसमें मैं ब्लैक किशमिश, जो कि मेरे पास ब्लैक किशमिश अवेलेबल है, तो ब्लैक किशमिश और काजू को रोस्ट कर लेती हूँ। यहाँ पर हमारी किशमिश और काजू अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। इसको भी हमें पाउडर बना लेना है ठंडा होने के बाद में। यहाँ पर किशमिश और काजू ठंडा हो गया है तो इसको भी मैं ग्राइंडर जार में डाल के पाउडर बना लेती हूँ।
ये देखिए किशमिश और काजू का पाउडर बनके रेडी है। सभी चीज़ों को मैंने एक थाली में निकाल लिया है। ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर हमें गुड़ को मेल्ट करना है लड्डू बनाने के लिए और सेम पैन में गुड़ को डाल दिया। गैस का फ्लेम हमें लो मीडियम रखना है और स्पून की हेल्प से इसको चलाते रहना है। गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। स्टार्टिंग में आप गैस का फ्लेम मीडियम रख सकते हैं, लेकिन जब गुड़ मेल्ट होने लगे तो आप गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा। गुड़ को हमें ऐसे मेल्ट करना है कि इसमें लम्स ना रहें और जो लम्स हैं उसको स्पून की हेल्प से तोड़ दीजिए। ये देखिए कुछ लम्स रह गए हैं तो हमें इसको स्पून से तोड़ देना है और एक ही डायरेक्शन में चलाते रहना है। गुड़ में बबल्स आने तक, ये देखिए गुड़ में बबल्स आने लगा है, गुड़ रेडी है हमारा। सभी चीज़ों को मैंने एक बड़े बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें मैं गुड़ को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। यहाँ मैंने मेल्ट हुए गुड़ को बाउल में डाल दिया। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमारे लड्डू प्रॉपरली बन सकें, बीच में फटे नहीं। सभी चीज़ों के साथ में मैंने गुड़ को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब शुरू करते हैं लड्डू बनाना। हमें लड्डू सेम साइज़ में बनाना है। एक एक लड्डू बना के प्लेट में रख रही हूँ। ये लड्डू सर्दियों के सीज़न में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सर्दी जुकाम इसको खाने से नहीं लगती हैं। आप इस लड्डू को खाइए सुबह शाम और बीमारी से दूर रहिए।
छोटी छोटी चीज़ों के लिए हमें जो दवाई खानी पड़ती है वो नहीं खानी पड़ेगी। ये देखिए गाइस, हेल्दी टेस्टी लड्डू बन के रेडी हैं। आप इसको घर में बनाइए और सभी को खिलाइए। इसको बनाना बहुत ही आसान है, कम मेहनत में बन जाता है और टेस्ट में लाजवाब है।
गाइस, आपको ये सुपर हेल्दी लड्डू की रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी टेस्टी रेसिपी की वीडियो लाती रहूँ।